तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो स्वागत है आपका the foolish angel dance with the devil episode number ten में। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे comment भी कर दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए फोर्टी comment कर दीजिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपके जो एपिसोड को। एपिसोड के स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि यहाँ पे जो अमाने होती है या कटसुकुन को बोलती है, क्या मैं तुम्हारा हाथ पकड़ सकती हूँ जब तक मैं सो ना जाऊँ? तो यहाँ पे कटसुकुन अपना हाथ दे देता है। अमाने पकड़े उससे पहले अमाने की जो बड़ी बहन होती है वो आ जाती है और यहाँ पे ये बोलती है, क्या तुम दोनों कुछ कर रहे थे?
ही
तो ये दोनों बोलते कि नहीं, हम लोग जो है कुछ नहीं कर रहे थे। जिसके बाद ये बोलती है, लेकिन मुझे जो है एक प्रॉब्लम है, यहाँ पे मेरे चेस्ट के अंदर काफ़ी दर्द हो रहा है और मुझे काफ़ी अजीब सी जो है फीलिंग हो रही है। ऐसा लगता है कि जैसे कि मैं जो हूँ तुम्हारी जो फीलिंग है उसे जो है महसूस कर सकती हूँ। तो यहाँ पे अमाने बहुत तेज़ से चिल्ला देती है, जिसके बाद हम देखते हैं सीन चेंज होता है।
कि
यहाँ पे अमाने जो होती है ठीक हो चुकी होती है और ये जा रही होती है यहाँ पे डेमन हंटिंग के लिए, और साथ में जो अकटसुकुन होता है वो भी जो होता है इसके साथ जा रहा होता है। तभी एकदम से आवाज़ आती है कि अमाने, लगता है कि तुम काफ़ी इंजॉय कर रही हो। और यहाँ पे हम देखते हैं कि एक बंदा इसके सामने खड़ा होता है।
है।
अमाने इस बंदे को देख के यहाँ पे ओनिचा बोलती है। तो यहाँ पे जो कुटसुकुन होता है ये बोलता है, लगता है ये बंदा यहाँ पे जो अमाने का बड़ा भाई है, इसका मतलब ये भी जो है एंजल है। अगर इसको पता चल गया कि मैं कौन हूँ तो फिर क्या होगा। यहीं पे जो अमाने का भाई होता है वो अकटसुकुन को देख लेता है और ये बोलता है कि तुम कौन हो। अमाने बोलती कि ये मेरा क्लासमेट है और हम लोग यहीं पे जो है मिल गए थे, इसलिए हम लोग सिर्फ बातें कर रहे थे। इसका नाम अकटसुकुन है।
तो
अमाने का भाई बोलता है कि मुझे तुमसे मिलके खुशी हुई, मेरा नाम जैफी है और तुमने मेरी बहन का ख्याल रखा है, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। तो यहाँ पे जो अकटसुकुन होता है वो जो होता है जैफी के साथ हाथ मिला लेता है। तभी जैफी बोलता है, लेकिन मुझे जो है अपनी बहन को जो है ले जाना है थोड़ी देर के लिए, तो मुझे माफ़ करना, मैंने जो है तुम्हारी बातचीत में दखल दी।
या
यहाँ पे जैफी बोलते कि चलो अमाने, अब जो है फैमिली टाइम आ गया है। तो यहाँ पे अमाने जा रही होती है और अकटसुकुन को ये जो है बाय बोलती है बड़े उदास तरीके से।
ये
यहीं पे हम अकटसुकुन को देखते हैं जो यहाँ बैठ के सोच रहा होता है कि अगर अमाने के भाई को पता लग जाता कि मैं कौन हूँ तो काफ़ी दिक्कत हो जाती। जिसके बाद ये कहता है, उसने कहा था फैमिली टाइम, लेकिन अमाने का जो चेहरा है वो जो है काफ़ी उदास था, जबकि अमाने को खुश होना चाहिए था। क्या पता अमाने अपने भाई को एकदम से देख के चौंक गई हो, जिसके कारण वो जो है उदास हो गई हो या फिर नर्वस हो गई हो। मुझे पूरा यकीन है कि उसका भाई अच्छा बंदा होगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि नेक्स्ट सीन में यहाँ पे जो है हम एक बैरियर को देखते हैं और ये बैरियर किसी और ने नहीं, यहाँ पे जो है जैफी ने लगाया होता है। यहाँ पे अमाने नीचे झुक के जो है माफी मांग रही होती है। यहाँ पे जैफी बोलता है कि आखिरकार तुम कर क्या रही हो, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि तुम यहाँ पे जो है फ्रेंड बना लोगी हैं।
वो भी अकटसुकुन को। तो यहाँ पे अमाने बोलती कि जो अकटसुकुन है वो जो है बस मेरा क्लासमेट है, हम दोनों के बीच में कोई फैसल रिलेशन नहीं है।
लेकिन
ये कहते हुए अमाने अपने सर को ऊपर कर लेती है। जैफी जो होता है इसके सामने ही तलवार मार देता है और यहाँ पे ये बोलता है कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे बिना परमिशन के अपना सर ऊपर उठाने के, क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारा फेस जो है यहाँ पे मसल दूँ? अमाने बोलती कि मुझे माफ़ कर देना है। जैफी बोलता है कि मुझे तुमसे एक और सवाल पूछना है कि यहाँ पे जो अवतार हमने भेजा था आखिरकार तुमने उसको हराया कैसे? फिर अमाने जो होती है उस अवतार के बारे में याद करने लग जाती है। जिसके बाद जैफी कहते हैं कि मैं ये नहीं कह रहा कि तुम उसको नहीं हरा सकती, लेकिन यहाँ पे उसको हराना तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन तुमने उसको बड़े आराम से हरा दिया था। अमाने बोलती कि उसे मैंने समन किया था और उसने एकदम से मेरे ऊपर अटैक कर दिया, जिसके बाद मैंने जो है उसकी जो ब्लेसिंग है उसे जो है रिमूव कर दिया, और वैसे भी मैं भी जो आप में से एक हूँ तो मैं उसे हरा तो सकती ही हूँ। तो यहाँ पे इसका भाई बोलता है ठीक है, तुम्हें याद ही होगा कि हमने तुम्हें जो है यहाँ पे डेमन्स को मारने के लिए भेजा है, लेकिन तुम जिन डेमन्स को मार रही हो उनके जो है एक टाइप है, वो सारे यहाँ पे जो है बीस टाइप डेमन है। तुमने अभी तक एक भी जो इंसान वाले डेमन है उनको जो है नहीं मारा है, क्या हुआ? तुम क्या यहाँ पे आके आलसी हो गई हो या फिर तुम उनको मारना नहीं चाहती?
ती
अमाने बोलती कि जो बीस टाइप डेमन है वो जो ह्यूमन डेमन से काफ़ी अलग होते हैं और यहाँ पे ह्यूमन डेमन को मारना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, लेकिन मैं अपना बेस्ट करूँगी, मैं यहाँ पे जो ह्यूमन टाइप डेमन्स है उनको भी जो है मारूंगी। फिर इसका भाई बोलता है कि ठीक है, मुझे माफ़ करना तुम पे डाउट करने के लिए, ये रिपोर्ट मैं जाके यहाँ पे जो है सबको दे दूंगा। फिर इसका भाई बोलता है लेकिन मेरा जो है एक और सवाल है, जिस अवतार को तुमने हराया था वो जो था यहाँ पे एक जो था ट्रैप था, और वो ट्रैप तभी जो है यहाँ पे एक्टिवेट होता है जब कोई डेमन्स उसके जो आसपास आए।
फिर
इसका मतलब तुमने जो है जब उसको जो है समन किया होगा तुम्हारे आसपास जरूर जो है कोई डेमन होगा, तभी उसने तुम्हारे ऊपर अटैक जो है किया है, है ना? इसका मतलब तुम जो डेमन्स के साथ मिल चुकी हो। यहाँ पे ये इसको मारने वाला होता है, तभी हम उसी अवतार को देखते हैं जो बाहर आने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन इसको चेन से बांध रखा होता है। यहाँ पे इसका भाई बोलता है लगता है कि तुमने मुझे काफी कम समझा है। इसके बाद ये बोलती है प्लीज कोई तो मेरी हेल्प करो। यहीं पे हम अकटसुकुन को देखते हैं जो ऊपर से देख रहा होता है सब कुछ, और ये बोलता है कि मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ क्योंकि इसका जो भाई है वो जो है यहाँ पे बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और मुझे बड़े आराम से यहाँ पे जो है हरा देगा। अगर मैं इसके पास गया तो वो जो है मुझे मार डालेगा, इसलिए मुझे माफ करना अमाने। यहीं पे अकटसुकुन जा रहा होता है, लेकिन ये अमाने के बारे में ही सोच रहा होता है। यहाँ पे ये सोचता है कि जब से अमाने मेरे साथ थी मैं जो हूँ इस बात को भूल चुका था कि यहाँ पे जो एंजल्स होते हैं वो काफ़ी खतरनाक होते हैं और वो जो होते हैं डेमन्स के जो है दुश्मन होते हैं, और ये सभी उन पलों को याद करने लग जाता है।
है।
तभी हम देखते कि एकदम से यहाँ पे जो जैफी होता है उसके आगे कोई कूद जाता है और ये कोई और नहीं यहाँ पे अकाने ही होता है। यहाँ पे जैफी बोलता है कि आखिरकार तुम यहाँ पे कैसे आए? तो अकटसुकुन बोलता है कि आखिरकार मैं इसे कैसे बताऊं कि मैं ऊपर से आया हूँ। तो यहाँ जैफी बोलता है लगता है कि तुम ऊपर से आए हो, अगर तुमने ऊपर से जंप किया इसका मतलब तुम भी जो है एक डेमन हो, है ना। ये बोलने के बाद ही जैफी यहाँ पे हमला कर देता है अकटसुकुन के ऊपर। अकटसुकुन इसके हमले से बच जाता है। जैफी कहता है कि इसका मतलब तुमने जो है मुझसे झूठ बोला माने, मैं तुम्हें बाद में इसकी सजा दूंगा, लेकिन अभी के लिए मुझे डेमन हंटिंग करनी है। और यहाँ पे ये लोग लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन एकदम से अमाने जो होती है अकटसुकुन को पकड़ लेती है और ये बोलती कि तुम चले जाओ यहाँ से, यहाँ पे कोई चांस नहीं है कि तुम इसके आगे खड़े हो पाओ। तो यहाँ पर अकटसुकुन बोलता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम यहाँ पे जो रो, जब तुम रोती हो तो मुझे काफ़ी बुरा लगता है और यहाँ पे ये सब चीज़ें मैं चाह के भी अवॉइड नहीं कर सकता। मेरा जो बॉडी है वो अपने आप ही मूव करने लग गया और मैं जो हूँ यहाँ पे आ गया हूँ। और ये कहने के बाद अकटसुकुन यहाँ पे खड़ा हो जाता है। यहाँ पे अमाने बोलती कि तुम मेरे भाई से नहीं जीत सकते क्योंकि तुम्हारे पास तुम्हारी जो है पूरी पावर नहीं है, तुम्हारे पास सिर्फ आधी पावर है। यहाँ पे ज़ेफी बोलता है कि ये तो काफी बुरी बात है कि तुम मुझे नहीं हरा सकते, लेकिन चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें यहाँ पे एक चांस देता हूँ, अगर तुम मेरे ऊपर एक बार भी कर दोगे तो मैं ऐसा दिखाऊंगा कि यहाँ पे कुछ हुआ ही नहीं और मैंने कुछ देखा भी नहीं।
ये
कहने के बाद ये लोग यहाँ पे फाइटिंग करना शुरू कर देते हैं। यहाँ पे जो जैफी होता है वो हमला करता है अकटसुकुन के ऊपर, लेकिन अकटसुकुन बच जाता है। फिर अकटसुकुन अपनी लात से हमला करता है जैफी के ऊपर, लेकिन जैफी को कुछ फर्क नहीं पड़ता, ये उल्टा अकटसुकुन के ऊपर ही हमला कर देता है।
लेकिन
यहाँ पे अकटसुकुन नीचे गिर जाता है, लेकिन बाद में ये दोबारा खड़ा हो जाता है और ये सीधा आता है और जो जैफी होता है उसकी तलवार को तोड़ देता है।
लेकिन
और यहाँ पे हम देखते हैं कि जैफी बोलता है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और तभी हम देखते हैं कुछ बंदे यहाँ पे आते हैं और ये जो होता है अकटसुकुन को पकड़ लेते हैं और यहाँ पे ये बोलते कि तुम हार मान लो।
कुछ
यहाँ पे जो जैफी होता है ये बोलता है कि मैं तुम्हें बड़े आराम से मार सकता हूँ, लेकिन इस तरह से मारना फन नहीं होगा, तुम हमारी बात के बीच में आए हो इसलिए मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। जिसके बाद यहाँ पे अकटसुकुन बोलता है कि आखिरकार तुम कहना क्या चाहते हो। तो यहाँ पे ये बोलता है कि ये बात तुम्हें जो अमाने समझाएगी, वो भी जो अपनी असली बॉडी के साथ।
अकड़
सुकून बोलता है कि आखिरकार तुम क्या कहना चाहते हो। तो यहाँ पे जैफी बोलता लगता है कि तुमने अमाने कुछ बताया नहीं इसको, है ना, ठीक है अभी जो है तुम्हें ऑफिशियली पता चल जाएगा कि आखिरकार जो अमाने है वो कौन है।
चलो
जिसके बाद ये बोलता है कि जल्दी करो अमाने, इसको जो है बता दो यहाँ पे।
लेकिन
लेकिन अमाने जो होती है मना कर रही होती है। तभी जैफी जो होता है इसके पैर के जो कपड़े होता है उनको फाड़ देता है। यहाँ पे अकटसुकुन बोलता है कि आखिरकार तुम करना क्या चाहते हो। यहीं पे हम देखते हैं कि अमाने नीचे जो है बैठ जाती है और यहाँ पे ये बोलता है लगता है कि तुम्हें कुछ भी नहीं पता है। तभी ये बोलते हैं कि अमाने अपना जो हाथ है वो हटा लो वहाँ से। तो अमाने जो होती है अपने हाथ को हटा लेती है।
से
यहाँ पे जैफी बोलता है काफ़ी अच्छी बात है। जिसके बाद ये इसकी स्किन को यहाँ पे जो होता है उखाड़ देता है और यहाँ पे एक अलग सी स्किन आ जाती है।
है।
जैफी बोलते हैं कि पूरे इसके पैर पे इसी तरह के निशान बने हुए हैं और इसने मैजिक का इस्तेमाल किया था यहाँ पे जो है इन सभी को छुपाने के लिए।
मुझे
मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार तुम इसके साथ हो क्यों, क्योंकि यहाँ पे जो एंजल और डेमन्स है वो जो है एक दूसरे के दुश्मन है और तुम्हें पता नहीं क्या इसके पास तो पंख भी नहीं है। तो यहाँ पे ये बोलता है कि आखिरकार तुम क्या बकवास कर रहे हो, इसके पास जो है इसके पंख है।
यहाँ
यहाँ पे जफी बोलता है क्या लिली तुम्हारा पंख है और मुझे पता नहीं, क्या तुम मुझे दिखाना चाहोगी कि आखिरकार तुम्हारे जो पंख है वो किस तरह के दिखते हैं। चलो जल्दी करो, मुझे तुम अपने पंख दिखाओ वरना इसका गला मैं काट दूंगा। जिसके बाद हम देखते हैं लिली अपने जो पंख होता है वो जो होती है यहाँ पे दिखा देती है और यहाँ जफी बोलता है कि जो एंजल के पंख होते हैं वो जो होते हैं उनकी पावर की निशानी होते हैं। और ये बोलने के बाद ये लिली के पंख काट देता है और लिली के पंख यहाँ पे जो होते हैं नीचे गिर जाते हैं।
है।
और यहाँ पे हम देखते हैं कि लिली के पंख असल में जो है मैजिक से बने हुए होते हैं।
जब
जैफी बोलते हैं कि ये असली पंख नहीं है, ये जो है मैजिक के पंख है, अगर तुम्हें असली पंख देखने हैं तो मैं दिखाता हूँ। जिसके बाद ये अपने जो पंख होता है उनको जो है दिखाता है। यहीं पे हम देखते हैं कि जो अकटसुकुन होता है वो काफ़ी गुस्से में आ जाता है। यहीं पे जो लिली होती है वो बहुत ज़्यादा रो रही होती है।
तो
दोस्तों यहीं पे जो एपिसोड होता है वो ख़त्म हो जाता है। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नीचे जो है फोर्टी comment कर दीजिएगा। अगर आप लोग फोर्टी comment कर दोगे तो मैं आपके लिए अगली वीडियो को जल्दी लेके आऊँगा। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।